हेलो एवरीवन, आदाब, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम अकेडमी पर। एग्ज़ाम अकेडमी आप सभी तक भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए teaching and non teaching post पर जो भी रिक्रूटमेंट रहता है उसका इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक समय समय पर पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। तो आज हम बात करेंगे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, जिसे Indian Institute of Technology Madras के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट निकल कर आए हुए हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन से डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट आया हुआ है, एप्लीकेशन फ़ीस और क्वालिफिकेशन से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को हम स्टेप बाय स्टेप वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं वो आप तक समय पर पहुंचता रहे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन है 2 मार्च 2024 को रिलीज़ किया गया था और इसमें इन्होंने ग्रुप ए और ग्रुप सी के सी से संबंधित यहाँ पर नोटिफिकेशन रिलीज़ किया हुआ है। सबसे पहले हम देख लेते हैं डिपार्टमेंट जहाँ से रिक्रूटमेंट आए हुए हैं। तो जिन स्ट्रीम से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं उसमें सिविल से 3 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, वहीं केमिस्ट्री से यहाँ पर 3 सीटें हैं, कंप्यूटर साइंस के लिए भी यहाँ पर 1 सीटें हैं, मैकेनिकल के लिए यहाँ पर 11 सीटें हैं, ईसीई के लिए यहाँ पर 2 सीटें हैं, ई एंड आई के लिए यहाँ पर 12 सीटें हैं, ईई में यहाँ पर 2 सीटें हैं, वहीं बायो एंड लाइफ साइंस में 1 सीटें हैं, बायोटेक्नोलॉजी में 1 सीटें हैं, बायोमेडिकल में भी 1 सीटें हैं, जूलॉजी में 1 सीट है और फिजिक्स में यहाँ पर 2 सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। कुल टोटल जो यहाँ पर सीटें रखी गई हैं 40 सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है और यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रखे गए हैं इस पोस्ट के लिए उसमें आप लोगों का 3 इयर्स का diploma engineering and bachelor degree in science में मांगा गया है। रिलेवेंट यहाँ पर 60% मार्क्स के साथ आपको भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी या भी किसी भी इंस्टीट्यूट से आप लोगों ने किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं और करके एक और यहाँ पर क्वालिफिकेशन मेंशन है। तो अगर आप लोग post S S L C with 2 years I T I with 60% marks के साथ आप लोगों ने किया हुआ है तो भी आप एलिजिबल हैं। यहाँ पर थोड़े से एक्सपीरियंस भी मांगे गए हैं, तकरीबन 2 साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आप लोगों से मांगा गया है तो आप एलिजिबल माने जाएंगे। अगर आप लोगों के पास दिया गया क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पर एलिजिबल माने जाएंगे। जिन पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है आप देख सकते हैं सुपरिटेंडिंग इंजीनियर के लिए यहाँ पर पोस्ट रखा गया है। टोटल यहाँ पर एक सीटें सुपरिटेंडिंग इंजीनियर के लिए है, जिसमें एज लिमिट 50 साल रखा गया है और जो सैलरी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही है लेवल 12 की सैलरी है, यानी कि आप लोगों की जो सैलरी है एक लाख रुपए के करीब में यहाँ पर होने वाली है। एक सीट यहाँ पर जनरल कैटेगरी से निकल कर आए हुए हैं। वहीं ग्रुप सी में यहाँ पर जूनियर टेक्नीशियन के लिए पोस्ट मांगे गए हैं, जिसमें 27 साल एज लिमिट रखी गई है और लेवल 3 का सैलरी है। जनरल के लिए 15 सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर 6 सीटें हैं, 11 सीटें ओबीसी में, एससी के लिए 8 सीटें, टोटल 40 सीटें हैं। और इन्हीं 40 सीटों के बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया। जो जूनियर यहाँ आप देख सकते हैं जूनियर टेक्नीशियंस का ये जो आ, आ, पोस्ट है उससे संबंधित यहाँ स्ट्रीम्स मेंशन किए गए थे, जिसमें पोस्ट निकल कर आए हुए हैं। लेकिन अगर आप सुपरिटेंडिंग इंजीनियर के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें जो क्वालिफिकेशन रखे गए हैं उसमें एम ई एम टेक आप लोगों को 55% मार्क्स के साथ पास आउट होना ज़रूरी है भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। साथ ही साथ यहाँ पर 8 साल का आप लोगों के पास regular service in group A post में होना ज़रूरी है, यानी कि आपके पास एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगे गए हैं एटलीस्ट 3 ईयर से रेगुलर सर्विस से एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, जिसमें आप लोगों की जो सैलरी रही हो लेवल 11 की हो तो आप एलिजिबल हैं। या फिर आप लोगों के पास एक दूसरा भी क्वालिफिकेशन का ऑप्शन रखा गया है कि अगर आप लोगों ने बीई या फिर बीटेक किया हुआ है 55% मार्क्स के साथ आपने किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से आप लोगों ने किया है, साथ ही साथ 10 साल का आप लोगों के पास यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगे गए हैं, तो आप एलिजिबल हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाते रहते हैं। मिलते हैं कि नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.